Hey guys, welcome back to my channel TechPandaWeb और मैं हूं आपका दोस्त राणा। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जब आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में काम करते रहते हैं तो अचानक से आपका कंप्यूटर या पीसी क्रैश हो जाता है और इस तरीके का एरर आपको देखने को मिलता है, your PC ran into a problem and need to restart. तो इस तरीके के इशू को कैसे रिजॉल्व करें और कैसे पता कर सकते हैं कि ये जो आपका कंप्यूटर क्रैश हुआ है वो किस वजह से, ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से या हार्डवेयर फेलियर की वजह से। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो के साथ और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को इस रेड बटन पर क्लिक करके और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों जब आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में इस तरीके का एरर देखने को मिलता है तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना है। कई बार क्या होता है कि जब आप इस तरीके का क्रैश फेस करते हैं तो आपका कंप्यूटर दोबारा रीस्टार्ट नहीं होता है, तो आपको सिंपल ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। लेकिन यहाँ पे मेरा लैपटॉप और कंप्यूटर फिर से रीस्टार्ट हो गया है, तो इससे हम दूसरे तरीके से सॉल्व करेंगे और जानेंगे किस वजह से हमारा सिस्टम क्रैश हुआ था और, और ये इशू हमें फेस करना पड़ा। नॉर्मली क्या होता है कि ये दो कारणों से होता है, एक तो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई प्रॉब्लम हो, अदरवाइज़ आपके हार्डवेयर में कोई इशू हो, तभी इस तरीके का आपका सिस्टम क्रैश कर जाता है। तो इस चीज़ को कैसे पता करें और इसका सॉल्यूशन कैसे निकालें, ये चीज़ हम यहाँ पे आज देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने पीसी में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जाना है एडवांस सिस्टम सेटिंग में, यहाँ पे एडवांस और नीचे स्टार्टअप एंड रिकवरी में आपको चेक करना है जो आपका जो क्रैश रिपोर्ट बनता है डंप फाइल, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे पाथ आपको चेक कर लेना है, मेमोरी डॉट डी एम पी करके एक फ़ाइल क्रिएट होती है जब भी आपका कंप्यूटर या पीसी इस तरीके से क्रैश कर जाता है। उस फाइल में सारी डिटेल होती है कि आपका जो पीसी क्रैश हुआ है वो किस वजह से हुआ है। तो इसे हम लोग एक्सेस कर लेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे मेमोरी डंप के नाम से एक फ़ोल्डर है, इसके अंदर ही वो फाइल आपको मिल जाएगी। सी ड्राइव के अंदर विंडोज़ फोल्डर के अंदर यहाँ पे मेमोरी डंप में आपको जाना है और जो लेटेस्ट वाली फ़ाइल है उसे आपको ओपन कर लेना है। इस फाइल को आप सिंपल नोटपैड में ओपन नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको ऑनलाइन जाके इसे रीड करना होता है। तो चलिए एक यहाँ पे गूगल क्रोम में यहाँ पे मैं website mini dump analyser open कर लूँगा। जब आप यहाँ पे सर्च करेंगे गूगल में मिनी डंप एनालाइज़र, तो जो पहला वेबसाइट यहाँ पे खुला online free dump file analyse, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं जो लास्ट टाइम आपका सिस्टम क्रैश हुआ था, ब्लू डंप देखने को मिला, वो किस वजह से हुआ। यहाँ पे आपको अपने उस फाइल का पाथ दे देना है। ड्रैग ड्रॉप ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, submit, this site can not be reached. कोई नहीं, हम दूसरे तरीके से इसे एक्सेस करते हैं। यहाँ पे पाथ सेलेक्ट करके इस बार देखते हैं।
तो इस फाइल को आपको सेलेक्ट कर लेना है। मिनी डंप का जो फाइल है इसी में जो सारे एरर होंगे आपको शो कर जाएंगे। ब्लू डंप क्रैश जो हुआ है वो किस वजह से हुआ है, ऑपरेटिंग सिस्टम फेलियर की वजह से या हार्डवेयर फेलियर की वजह से। तो विंडोज़ में जाना है, उसके बाद मिनी डंप का फोल्डर एक्सेस करना है। मिनी डंप के बाद जो लेटेस्ट वाली फ़ाइल है उसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ लेटेस्ट वाली फ़ाइल, फिर submit Windows crash dump boot. तो जब आप सबमिट करेंगे तो ये वेबसाइट क्या करेगा, उस फाइल को रीड करके जो भी डिटेल उसमें है वो सारा कुछ यहाँ पे आपको शो कर जाएगा कि किस वजह से आपका सिस्टम क्रैश हुआ था। और उसके बाद आप सॉल्व ईजिली कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं और boot things anti kernel file की वजह से आपका सिस्टम क्रैश हुआ था। तो इसका आपको सॉल्यूशन निकालना है। ये फाइल क्या है आप गूगल में जाके चेक कीजिए और उसके बाद आप इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। ये तरीका होता है, अगर आपके सिस्टम में इस तरीके का एरर आता है, ब्लू स्क्रीन का एरर, तो आप उसको ईज़िली रिजॉल्व कर सकते हैं। एक्चुअल इशू पता कर सकते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम फेलियर है या फिर हार्डवेयर फेलियर। दोस्तों दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसे लगी? अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.